ब्रह्मांड का चैप्टर करेंगे। इसके बाद जो अदर आपका चैप्टर उसको कंप्लीट करेंगे। पूरी प्रिपरेशन करेंगे आपके 120 क्वेश्चन पक्का करने के लिए। क्या आप सभी लोग तैयार हैं? कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। सभी लोग तैयार हो जाइए। आइए प्रश्नों की बात करते हैं, जिनमें से पहला प्रश्न है जो आप लोगों की स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? पहला प्रश्न है गैलीलियो, जे एल बेयर्ड की बात करेंगे, कॉपरनिकस की बात करेंगे या केपलर की बात करेंगे। तो सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? आप सभी लोग जानते हैं, कॉपरनिकस। जी हाँ, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? ग्रह कहलाते हैं, उपग्रह कहलाते हैं, क्षुद्रग्रह कहलाते हैं, पुच्छल तारा कहलाते हैं। तो सूर्य के चारों ओर घूमने वाले जो खगोलीय पिंड होते हैं वह हमारे क्या कहलाते हैं? ग्रह कहलाते हैं। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है कि किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं, उपग्रह कहते हैं, क्षुद्रग्रह कहते हैं, सौर तारा कहते हैं। तो किसी ग्रह के चारों परिक्रमा करने वाले छोटे जो आकाशीय पिंड होते हैं उनको क्या कहा जाता है? सभी जानते हैं लगभग, सभी कमेंट करके बताइए। जी हाँ दोस्तों, राइट ऑप्शन आ चुका है और वह हमारा कहलाता उपग्रह। जी हाँ, किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले जो छोटे आकाशीय पिंड होते हैं वह हमारा होता है उपग्रह। इसके बाद अगला प्रश्न है, ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? न्यूटन, केपलर, कॉपरनिकस या गैलीलियो। तो ग्रहों की गति का नियम जो है आपके किसने प्रतिपादित किया था? तो हम बात करेंगे केपलर। जी हाँ, किसकी बात करेंगे? केपलर। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, सौर मंडल के कुल कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह हैं, नौ ग्रह हैं, दस ग्रह हैं, ग्यारह ग्रह हैं। तो सौर मंडल के ग्रहों की बात कर रहे हैं तो अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के अनुसार हमारे सौर मंडल में टोटल आपके आठ ग्रह हैं। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है? बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बुध पृथ्वी मंगल शुक्र, बुध मंगल पृथ्वी शुक्र, बुध मंगल शुक्र पृथ्वी। देखिए, सूर्य से बढ़ती हुई दूरी का जो हमारा क्रम सही होता है और वह जो क्रम हमारा सही होता है बुध शुक्र पृथ्वी मंगल। जी हाँ, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल। तो ये हमारा जो पहला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल।
पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, इनकी बात करेंगे। अगला, पृथ्वी से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा सही क्रम है? पृथ्वी से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार तो मंगल, शुक्र, बुध, बृहस्पति, शुक्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, बुध, मंगल, बृहस्पति या मंगल, शुक्र, बृहस्पति, बुध की बात करेंगे। तो पृथ्वी से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार ग्रहों का हमें क्रम बताना है। ग्रहों का जो सही क्रम है वह हमें बताना है और वह हमारा सही क्रम होता है शुक्र, मंगल, बुध, बृहस्पति। जी हाँ, कौन सा होता है? शुक्र, मंगल, बुध और बृहस्पति। इसके बाद सनु, शनि, अरुण और वरुण होते हैं। अगला है, आकार के अनुसार सौरमंडल में ग्रहों का अवरोही क्रम क्या होता है? तो आकार के अनुसार देखा जाए सौरमंडल के ग्रहों में जो अवरोही क्रम हो जाता है आकार के अनुसार, तो पहला होता है सबसे बड़ा हमारा बृहस्पति होता है। ठीक है, बृहस्पति होने के साथ साथ शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध। तो हमारा जो पहला ऑप्शन दिया गया देखिए, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और अंतिम में बुध आता है। तो यह हमारा आकार के अनुसार सौरमंडल में ग्रहों का अवरोही क्रम दिया गया है। किसी भी प्रश्न पर बे डाउट है, बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। Jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत कर रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन जो है सौरमंडल का भाग नहीं है? देखिए, हम सभी लोग जानते हैं कि क्षुद्रग्रह, धूमकेतु ग्रह, ये तीनों सौरमंडल के भाग हैं, लेकिन आपकी निहारिका जो है सौरमंडल की भाग नहीं है, इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस D option आपका सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते समय ग्रहों का वेग क्या होता है? नियत रहता है, अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है, अधिकतम होता है जब सूर्य से दूर होता है, या कुछ नजर ही नहीं आता है। तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते जो ग्रहों का वेग होता है वह क्या होता है? तो ग्रहों का वेग जो है आपका अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है, अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है। क्योंकि सूर्य दीर्घवृत्तीय कक्षा के केंद्र पर नहीं है और ग्रह जब सूर्य के चक्कर लगाते हैं तो कभी सूर्य की तरफ करीब चले जाते हैं तो कभी उससे दूर चले जाते हैं।
वह स्थान जहां ग्रह से सूर्य सबसे नज़दीक होता है उपसौर कहलाता है। जब ग्रह से परे सबसे दूर होता है तो अपसौर, नज़दीक में उपसौर कहलाता है और जब दूर होता है तो अपसौर कहलाता है। तो उप और अप ये दोनों चीज़ें समझ लीजिएगा। अगला, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? तो अंतरिक्ष में आपके जो तारामंडल हो जाते हैं 89, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? बुध ग्रह, शुक्र ग्रह, पृथ्वी या मंगल ग्रह? किसकी बात करेंगे? निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? और वह आपका हो जाता है मंगल ग्रह। जी हाँ दोस्तों, मंगल ग्रह पर स्थित है। अगला कि पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है? पार्थिव ग्रह, जी हाँ, पार्थिव ग्रह देखिए चार, चार जो है पार्थिव ग्रह होते हैं। पहला होता है बुध, इसके बाद होता है शुक्र, बुध शुक्र, इसके बाद होता है पृथ्वी और होता है मंगल। ये चार हमारे पार्थिव ग्रह कहलाते हैं क्योंकि ये पृथ्वी के समान होते हैं। और बृहस्पति या बाह्य ग्रह कौन से कहलाते हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये बृहस्पति या बह या बाह्य ग्रह कहलाते हैं। तो दोनों चीज़ों को समझ लेना, आंतरिक और बाह्य ग्रह दोनों चीज़ें समझ लेना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पार्थिव ग्रह नहीं है? तो अभी हमने क्या बताया, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो हमारा जो शनि दिया गया है, क्या दिया गया है? शनि। शनि हमारा क्या है? पार्थिव ग्रह नहीं आता है, हमारा बाह्य ग्रह आ जाता है। और बाह्य ग्रह या बृहस्पति सदस्य ग्रहों की संख्या कितनी होती है? ये भी चार होती है, जो हमने आपको ऑलरेडी बता दिया है। ठीक है, कौन कौन सी होती है? बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। इसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बृहस्पति सदस्य ग्रहों में सम्मिलित नहीं है। शनि, अरुण, वरुण, मंगल। बृहस्पति सदस्य ग्रहों में सम्मिलित नहीं है, तो आपका मंगल जो है सम्मिलित नहीं है, बाकी शनि, अरुण, वरुण ये आपके सम्मिलित है। इसीलिए हमने चारों को बता दिया था ताकि आप लोग अच्छे तरीके से समझ सकें। निम्नलिखित में से किन दो ग्रहों को छोड़कर शेष सभी ग्रह के चारों ओर वामावर्त घूमते हैं? जी हाँ, दो ग्रहों को छोड़कर सारे किस प्रकार घूमते हैं? वामावर्त घूमते हैं।
तो आप सभी लोग जानते हैं कि शुक्र और अरुण को छोड़कर, किसको? शुक्र और अरुण को छोड़कर बुध, शुक्र, पृथ्वी, शुक्र, अरुण, वरुण, जो ये ग्रुप दिया गया है। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन दिया गया है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सूर्य को, पृथ्वी को, बृहस्पति को, शनि को। तो सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सौर मंडल का जन्मदाता सूर्य को कहा जाता है, सन ऑफ सनलाइट। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाती है धूमकेतु, उल्का, लुब्धक या अभिनव तारा। तो ब्रह्मांड में जो विस्फोटी तारा कहलाती है, जी हाँ, ब्रह्मांड में जो आपका विस्फोटी तारा होता है वह आपका अभिनव तारा कहलाता है। कौन सा हो जाता है? अभिनव तारा की बात करेंगे, डी ऑप्शन की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, वैज्ञानिक जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, न्यूटन, डाल्टन, कॉपरनिकस या आइंस्टीन। तो वह वैज्ञानिक जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, वह हम बात करेंगे कॉपरनिकस। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, ये ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन को हमने सेट बनाया है। आज हम दो सेट करेंगे, यानी टोटल फोर्टी क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, पूरा सिलेबल कवर, सिलेबस को कवर करना है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है जिसे प्राचीन भारतीय ग्रह मानते थे? प्राचीन पहले, प्राचीन जो भारतीय थे हमारे पूर्वज वो ग्रह मानते थे, लेकिन अब वह ग्रह नहीं माना जाता। वह कौन सा है? और वह कहलाता है सूर्य। जब खोज किया गया तो सूर्य आपका ग्रह नहीं, सूर्य एक तारा कहलाता है। सूर्य के संगठन में सहायक गैस कौन-कौन सी होती हैं? Oxygen, carbon dioxide, helium oxygen, helium nitrogen, hydrogen और हीलियम की बात करेंगे। सूर्य के संगठन में सहायक जो गैसें होती हैं वह हाइड्रोजन और हीलियम होता है। कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अगला, सूर्य के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? समताप मंडल, प्रकाश मंडल, वर्णमंडल या स्थल मंडल कहा जाता है। तो जो सूर्य का जो मध्य भाग होता है, जी हाँ, सूर्य का जो मध्य भाग होता है उसे प्रकाश मंडल कहा जाता है। सूर्य के वर्णमंडल के परे के भाग को किरीट या कोरोना कहते हैं। पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय वह श्वेत वर्ण का होता है और श्वेत डालिया के पुष्प के सदस्य सुंदर लगता है। किरीट अत्यंत विस्तृत प्रदेश है जो प्रकाश मंडल के ऊपर उसकी ऊंचाई सूर्य के व्यास की कई गुना होती है।
सूर्य के ऊपर के भाग को क्या कहा जाता है? अधोमंडल, प्रकाश मंडल, वर्णमंडल, समताप मंडल। तो प्रकाश मंडल तो मध्य भाग को कहा जाता है। तो सूर्य का जो ऊपरी भाग होता है उसको क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है वर्णमंडल। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है कि सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है क्योंकि, इसका रीजन क्या है? हम अक्सर पृथ्वीवासी देखते हैं सूर्य हमेशा हमारे पूर्व पे निकलता है। पृथ्वी पश्चिम पूर्व की ओर घूमती है, पृथ्वी पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है, यह पूर्व में स्थित है या इनमें से सभी। तो सूर्य सदैव पूर्व में ही निकलता है, इसका रीजन क्या है? और इसका रीजन है कि पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इसका रीजन सबसे बेस्ट है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दिया गया है कि नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? 21 मार्च, 23 सितंबर, 21 जून या 22 दिसंबर को दिखाई देता है। तो नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य जब दिखाई देता है वह कहलाता है 21 जून। एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य के अधिकतम अधिकतम दूरी को क्या कहते हैं? तो एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को जो कहा जाता है उपसौर, अपसौर, अपोजी, पेरिजी। हमने बताया था दो चीज़ें, एक बताया था आपको उपसौर, पहले से बता दिया था, और एक बताया था आपको अपसौर। उपसौर और अपसौर दोनों चीज़ें बताया था। तो एक ग्रह अपने कक्ष सूर्य से अधिकतम दूरी अगर होता है, जब दूरी की बात की जाती है तो अपसौर का नाम आता है, जब नज़दीक की बात की जाती है तो उपसौर का नाम आता है। यहाँ पर सूर्य से अधिकतम दूरी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका जाएगा अपसौर। इसी के साथ ही अगला प्रश्न है कि एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? तो अधिकतम को अपसौर कहते हैं और न्यूनतम को उपसौर कहते हैं। तो यहाँ पे एक टू क्वेश्चन हमारा उपसौर वाला ऑप्शन सही हो जाए। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किनके बीच औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? पृथ्वी तथा सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा, बृहस्पति तथा सूर्य, प्लूटो तथा सूर्य की बात करेंगे। तो निम्नलिखित में से किनके बीच औसत दूरी को खगोलीय एकक कहा जाता है? और वह कहलाता है पृथ्वी तथा सूर्य। पहला ऑप्शन सही हो जाए। खगोलीय इकाई एयू या लंबाई इकाई जो लगभग 150 मिलियन किलोमीटर है। पृथ्वी से सूर्य की दूरी पर यह आधारित है और इसका सही मान आपको one four nine five nine seven eight seven zero six nine one plus minus thirty metre के लगभग, यानी लगभग आपका 150 मिलियन किलोमीटर या तिरानवे मिलियन मील। अगर मील में पूछा जाए तो तिरानवे मिलियन मील। अगला प्रश्न देख लेते हैं। मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ क्या होता है? चांद प्रकाश, उदीयमान सूर्य, बहुत चमकदार चंद्रमा, सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। तो मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ क्या होता है? तो मध्यरात्रि जो सूर्य का अर्थ हो जाता है वह हमारा हो जाता है, सभी लोग बताइए, मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ क्या होता है? आर्कटिक क्षेत्र की बात करते हैं, दिखाई देता है वैसे। सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना, सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ हो जाता है। मध्यरात्रि सूर्य का किस क्षेत्र में दिखाई देता है? भूमध्य सागरी, भूमध्य रेखी, आर्कटिक या जापान से पूर्व की क्षेत्र। तो मध्यरात्रि का सूर्य जिस क्षेत्र में दिखाई देता है वह हमारा आर्कटिक क्षेत्र कहलाता है। अगला प्रश्न है, सूर्य में काला धब्बा क्या होता है? जी हाँ, सूर्य में काला धब्बा जो होता है वह सूर्य में एक बड़ा छेद होता है। दिन के दौरान धब्बे ऊर्जा के स्रोत होते हैं। धब्बे के वे स्थान जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ होते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो सूर्य में काला धब्बा जो होता है उसको क्या बोलते हैं? तो सूर्य में जो काला धब्बा होता है, धब्बे वे स्थान होते हैं जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ होते हैं, उनको धब्बा कहा जाता है। ये प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ होते हैं। सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? Seventy one, sixty one, seventy five या फिफ्टी फोर। तो सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत, हाइड्रोजन की जो मात्रा होती है वह कहलाती है सेवेंटी थ्री प्रतिशत। यहीं जो आपका दिया गया है वन, वैसे राइट आपका सेवेंटी थ्री प्रतिशत।
और पॉइंट में है एट जेड आपको बता देता हूँ, seventy three point four six प्रतिशत है, एट जेड बिल्कुल ए टू जेड। और इसके बाद आता है हीलियम का, इसके बाद आता है नंबर हीलियम का, हीलियम का है चौबीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत। इसके बाद ऑक्सीजन का आता है जिसका है जीरो दशमलव सेवन सेवन प्रतिशत। इसके बाद कार्बन का आता है जो है जीरो दशमलव दो नाइन प्रतिशत। सूर्य के रासायनिक मिश्रण की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा है? तो हम इस सभी लोग बात कर चुके हैं, जो पूर्वज जिसे ग्रह मानते थे, अब सूर्य एक हमारा तारा है। सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? 800 डिग्री सेल्सियस, 600 डिग्री सेल्सियस, 6000 डिग्री सेल्सियस या 1000 डिग्री सेल्सियस होता है। तो सौर पृष्ठ पर जो लगभग तापमान देखा गया है, आंका गया है, माना गया है, वो वह माना गया है 6000 डिग्री सेल्सियस। आप सोच सकते हैं यहाँ 40 से 45 पारा हो जाता है तो गर्मी में हालत ख़राब हो जाती है, जो वहाँ पे 6000 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, कोई भी जाए, कोई भी धातु जाए, बिल्कुल पिघल के बिल्कुल पानी जैसे हो जाए। अगला, सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा बहुतायत में पाया जाता है? हीलियम, नियान, आर्गन, ऑक्सीजन। तो सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा बहुतायत में पाया जाता है? तो हाइड्रो-, हाइड्रोजन के अलावा हमने क्या आपको बताया था? हीलियम बताया था, ठीक है। हाइड्रोजन के अलावा हमने आपको वह क्या बताया था? हीलियम। और हीलियम का कितना प्रतिशत बताया था आपको? चौबीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत। और हाइड्रोजन को कितना बताया था? Seventy three point four six प्रतिशत बताया था। अगला प्रश्न है, सूर्य प्रकाश धरती तक पहुँचने में कितने मिनट लेता है? आठ point three, seven point three, nine point four या टेन। या मिनट की बात करेंगे तो सूर्य का प्रकाश जो है धरती तक पहुँचने में कितना मिनट या कितना समय ले लेता है? तो आठ मिनट तीन सेकंड के आसपास ले लेता है। कितना? आठ मिनट और थ्री सेकंड। इसके बाद है कि सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह होता है? बुध है, बृहस्पति है, शुक्र है या मंगल है? सूर्य के सबसे पास जो ग्रह कहलाता है वह हमारा बुध ग्रह कहलाता है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, अरुण, वरुण, ये हमारे आठ ग्रह हैं। बुध नक्षत्र में एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? जी हाँ, बुध नक्षत्र में तीन सौ छप्पन, छियासी या अठासी। तो बुध नक्षत्र में देखा जाए एक वर्ष में दिनों की संख्या, जो वर्ष में सबसे दिन यानी कि अपनी परिक्रमा पूर्ण कर लेता है, और वह लगभग आपका अठासी दिन।
बुध नक्षत्र में एक वर्ष मतलब अट्ठासी दिन में पूर्ण हो जाता है। अगला, किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएँ होती हैं? मंगल ग्रह में, बुध ग्रह में, बृहस्पति ग्रह में या शनि ग्रह में? अब ये आपको कमेंट करके बताना, फीडबैक करके बताना है। ये आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न दिया जा रहा है कि किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएँ होती हैं। तो पृथ्वी की आकृति सर्वोत्तम ढंग से किस सबसे स्पष्ट की जा सकती है? तो आपका है लद्वच्छ गोलाभ। यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे आपके दूसरे प्रश्न की, जो आप लोगों के ऑलरेडी स्क्रीन पर आ चुका है कि पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है? पाँच डिग्री प्रतिदिन, दो डिग्री प्रतिदिन, एक डिग्री प्रतिदिन या तीन डिग्री प्रतिदिन की बात करते हैं। पृथ्वी सूर्य के परितः अपनी कक्षा में लगभग किस गति से चक्कर लगाती है, वह कहलाता है एक डिग्री प्रतिदिन। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिभ्रमण की चाल है वर्ष एक भर एक समान रहती है, अधिकतम होती जब सूर्य के निकटतम होती है, अधिकतम होती जब पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है, न्यूनतम होती है जब पृथ्वी सूर्य से निकटतम होती है। सूर्य के चारों पृथ्वी के परिभ्रमण की चाल हमारी कहलाती है, वह अधिकतम होती है जब पृथ्वी सूर्य के निकटतम होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है जो स्क्रीन पर ऑलरेडी आपके है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि पृथ्वी के परिभ्रमण भ्रमण की गति कितनी होती है? सत्ताईस किलोमीटर प्रति मिनट, इकतीस किलोमीटर प्रति मिनट, पच्चीस किलोमीटर प्रति मिनट या उनतालीस दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति मिनट किलोमीटर की बात करें तो पृथ्वी के परिभ्रमण की गति जो होती है वह सत्ताईस किलोमीटर प्रति मीटर होती है। यहाँ पे मीटर होगा, सॉरी मिनट, सत्ताईस किलोमीटर प्रति मिनट की बात करेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है कि भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास है लगभग पच्चीस हजार किलोमीटर, बीस हजार किलोमीटर, बारह हजार आठ सौ किलोमीटर या छः हजार चार सौ किलोमीटर है। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, Jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास लगभग कितना है? तो वह हो जाता है बारह हजार आठ सौ किलोमीटर की बात करेंगे। दोस्तों पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास लगभग आपके बारह हज़ार सात सौ पचास किलोमीटर है तथा ध्रुवीय व्यास लगभग बारह हज़ार सात सौ पंद्रह किलोमीटर है। पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास लगभग सत्रह बारह हज़ार सात सौ पचास किलोमीटर है और ध्रुवीय व्यास हम बता ही चुके हैं बारह हज़ार सात सौ पंद्रह किलोमीटर है। तो दोनों चीज़ें आपको कन्फर्म कर लेना है, दोनों चीज़ें आपको ऑलरेडी समझ लेना है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी से सूर्य से अधिकतम दूरी किस महीने में होती है? मार्च में, जुलाई में, सितंबर में या जनवरी में होती है? तो सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर जिस महीने में होता है वह हमारा जुलाई का महीना कहलाता है। सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी जो है सूर्य से अधिकतम दूरी पर जो है आपके जुलाई महीने में होती है। जब पृथ्वी उपसौर होती है यह सूर्य के लगभग चौदह दशमलव सात सौ किलोमीटर और तीन जनवरी का दिन होता है, नौ दशमलव एक करोड़ मील दूर होती है। जब अपसौर होता है तो उपसौर तीन जनवरी को होता है और जब अपसौर पूछा जाता है तो यह सूर्य से पंद्रह दशमलव दो किलोमीटर नौ दशमलव पाँच करोड़ मील दूर होती है। पृथ्वी पर अपसौर चार जुलाई पर अपसौर की अपेक्षा सूर्य से पचास लाख किलोमीटर जो कि तीस लाख मील ज़्यादा दूर होती है और उपसौर की स्थिति तीन जनवरी। तो दोनों चीज़ों की स्थिति जान लेना है। उपसौर की स्थिति आपकी तीन जनवरी को होती है और अपसौर की स्थिति चार जुलाई को होती है। तो पहले उप होता है तीन जनवरी को, बाद में अप होता है चार जुलाई को। ये दोनों चीज़ें आपको समझ लेना है। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। पृथ्वी की उपसौर स्थिति किस किस महीने में आती है? तो पृथ्वी की उपसौर जो हम सब ऑलरेडी बता चुके हैं, तीन जनवरी की बात करेंगे, उपसौर की स्थिति आती है। अपसौर पूछा जाए तो जुलाई की बात करते हैं। तारे पूर्व से पश्चिम में किस कारण ज़्यादा दिखते हैं? पूरा ब्रह्मांड पूर्व से पश्चिम की ओर घूम रहा है, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कर रही है, पृथ्वी सूर्य से पश्चिम की ओर घूम रही है, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। सभी लोग बताइए। तो पूर्व तारे पूर्व से पश्चिम की ओर किस कारण ज़्यादा दिखाई देते हैं? चार ऑप्शंस बेहतरीन स्क्रीन पर दिए गए हैं। इसका महत्वपूर्ण रीजन है पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और तारे पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमने घूमते हुए प्रतीत होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पृथ्वी अपने केंद्र के मध्य से गुजरने वाले काल्पनिक अक्ष पर पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूमती है और पृथ्वी 24 घंटे में एक परिक्रमा पूरी कर लेती है और तारे भी, इसलिए एक तारा चार मिनटों के करीब एक डिग्री कोणीय तय करता है। तो एक तारा जो है चार मिनट में एक डिग्री कोणीय तय करता है। तो कोई भी तारा एक डिग्री कोणीय कितने मिनट में तय करता है? तो चार मिनट में तय करता है।
अगला प्रश्न है, गोलाभ पृथ्वी ध्रुवों पर चपटी होती है, यह इस तथ्य से स्पष्ट सिद्ध होता है। पृथ्वी का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक तथा विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है। पदार्थ का भार जो है ध्रुवों पर न्यूनतम तथा विषुवत रेखा पर सर्वाधिक होता है। पदार्थ का भार ध्रुवों तथा विषुवत रेखा पर समान होता है। ध्रुवों पर ध्रुवों पर पदार्थ अपना भार खो देता है। तो गुलाब पृथ्वी ध्रुवों पर चपटी है, यह किस तथ्य से स्पष्ट सिद्ध होता है कि पृथ्वी का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक तथा विषुवत रेखा पर न्यूनतम है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर की ओर। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि आकार की नज़र से सौर मंडल में पृथ्वी का कौन सा स्थान है? तीसरा, चौथा, पांचवा या छठा स्थान है? सभी लोग बताइए। तो आकार की दर से पृथ्वी का स्थान देखा जाए तो हमारा पांचवा स्थान आ जाता है। अगला जो प्रश्न दिया गया है, किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहा जाता है? पृथ्वी, शनि, मंगल, शुक्र। सभी कमेंट कीजिएगा। तो किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहा जाता है? सभी लोग जानते हैं वह ग्रह हमारा और कोई नहीं, वह ग्रह हमारा पृथ्वी है जिस पर हम निवासी हैं। तो नीला ग्रह पृथ्वी ग्रह को कहा जाता है। पृथ्वी स्थित है शुक्र मंगल के मध्य, मंगल एवं बृहस्पति के मध्य, शुक्र एवं बृहस्पति के मध्य, बुध एवं शुक्र के मध्य। तो पृथ्वी किसके मध्य स्थित है? किन दो ग्रहों के मध्य स्थित है? वह आपकी शुक्र एवं मंगल के मध्य आपकी पृथ्वी स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न आता है, किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है? चार जुलाई, इक्कीस मार्च, तेईस सितंबर, तीन जनवरी। तो उपसौर अपसौर की बात हम कर रहे थे। तो जिस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है वह हमारा उपसौर का दिन होता है तीन जनवरी। डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला जो प्रश्न दिया गया है कि पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर होती है, तीस जनवरी को, बाईस दिसंबर को, बीस सितंबर को या चार जुलाई को। तो पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी होती है, जब कम पूछा जाता है तो तीन जनवरी का नाम आता है, जब ज़्यादा पूछा जाता है तो चार जुलाई। और चार जुलाई की कौन सी अवस्था होती है? अपसौर की स्थिति होती है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करती है लगभग तीन सौ पैंसठ दशमलव बारह दिन, तीन सौ पैंसठ दशमलव पच्चीस दिन, तीन सौ पैंसठ दशमलव पचास दिन, तीन सौ पैंसठ दशमलव पचहत्तर दिन। सभी कमेंट कीजिएगा। तुम्हारा राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? पृथ्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करती है लगभग तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन की बात करें। इसके बाद अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है, आर्यभट्ट है, रोहिणी है, चंद्रमा है या मंगल है? तो पृथ्वी का जो प्राकृतिक उपग्रह कहला जाता है वह हमारी कहला जाती चंद्रमा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि इकलौती आपकी उपग्रह है पृथ्वी की। दिन व रात होने के कारण क्या होते हैं? पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, पृथ्वी की सापेक्ष सूर्य की गति, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिभ्रमण। तो दिन व रात होने का कारण रीजन क्या होता है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर ही घूर्णन करना। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूर्य के अतिरिक्त निकटतम सितारे से प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचता है चार दशमलव दो सेकंड, बयालीस सेकंड, चार दशमलव दो वर्ष या बयालीस वर्ष। सूर्य के अतिरिक्त निकटतम सितारे प्रकाश से पृथ्वी तक जो पहुंचते हैं वह हमारा कहला जाता है चार दशमलव दो वर्ष। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रॉक्सिमा सेंचुरी पृथ्वी से चार दशमलव दो चार प्रकाश वर्ष दूर है, अर्थात प्रॉक्सिमा सेंचुरी प्रकाश को पृथ्वी आने में चार दशमलव दो चार प्रकाश वर्ष लगता है। और प्रॉक्सिमा सेंचुरी लाल रंग का एक क्षुद्र सितारा है, हालांकि सूर्य भी एक तारा है तथा पृथ्वी का जो सबसे नज़दीक तारा कहलाता है। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो सूर्य से पृथ्वी की दूरी सभी लोग जानते हैं एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर्स आंकी गई है, लगभग 150 मिलियन किलोमीटर्स की बात करते हैं। निम्नलिखित ग्रहों में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है? सभी जानते हैं शुक्र को सौंदर्य का देवता कहा जाता है।
सुपरनोवा क्या होता है? एक ग्रहिका है, एक ब्लैक होल है, एक पुच्छल तारा है, एक मृतप्राय तारा है। तो सुपरनोवा जो कहलाता है एक मृतप्राय तारा कहलाता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। खगोल शास्त्र महानोवा या सुपरनोवा किसी तारे के भयंकर विस्फोट को कहते हैं। महानोवा नोवा से अधिक बड़ा धमाका होता है और इससे निकलता प्रकाश विकिरण रेडिएशन इतना जोरदार होता है कि कुछ समय के लिए अपने आंगी की पूरी आकाश गंगा को भी धुंधली कर देता है, लेकिन फिर धीरे धीरे खुद को यह धुंधला जाता है। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी, एमंडसेन, तस्मान या जॉन केबाट की बात करते हैं। तो उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पियरी की बात करेंगे, पहले ऑप्शन की बात करेंगे। इसके साथ अगला प्रश्न है, साउथ पोल पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? मैगलन था, अमेरिगो वेस्पुची था, पियरी था या एमंडसेन की बात करते हैं। तो साउथ पोल पहुँचने वाला जो प्रथम व्यक्ति था आपका, लगभग सभी लोग जानते हैं, वह व्यक्ति आपका एमंडसेन था। डी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है? प्रोक्सिमा सेंचुरी, चंद्रमा, शुक्र या सूर्य की बात करेंगे। चार ऑप्शनों में से कौन सा सही हो जाएगा? सभी लोग बताइए कि पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड है। खगोलीय पिंड आपका चंद्रमा हो जाएगा। इसके बाद बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला जो प्रश्न है कि अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर में कितने समय में पूरा करती है? चौबीस घंटे, तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड, तेईस घंटे तीस मिनट, तेईस घंटे दस मिनट दो सेकंड। तो अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर में कितने समय में पूरा करती है? तो तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न है कि पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान कब होती है? ध्रुवों पर, भूमध्य रेखा पर, मकर रेखा पर या कर्क रेखा पर होती है। तो पृथ्वी पर दिन और रात की अवधि जो समान होती है किसमें होती है? वह भूमध्य रेखा पर होती है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है, इक्विनॉक्स का तात्पर्य यह है, वह तिथि जब दिन और रात समान अवधि के होते हैं, वह तिथि जब रात की अपेक्षा दिन लंबे होते हैं, वह तिथि जब दिन की अपेक्षा रात लंबी होती है, या वह तिथि जब वर्ष के सबसे छोटे दिन एवं सबसे छोटी रात होती है।
तो इक्विनॉक्स का तात्पर्य होता है वह तिथि से तात्पर्य होता है जो दिन और रात समान अवधि के होते हैं। इक्विनॉक्स की बात करेंगे, दिन और रात समान अवधि के होते हैं। विषुवत अर्थात इक्विनॉक्स ऐसा समय बिंदु होता है जिसमें दिवस और रात लगभग बराबर होते हैं और इसका शाब्दिक अर्थ होता है समान। तो इन दोनों तिथियों पर जो है दिन और रात की बराबर लंबाई लगभग बराबर होती है, इसलिए इक्विनॉक्स की बात करेंगे। अगला प्रश्न है कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? 21 जून, 23 सितंबर, 21 मार्च या 22 दिसंबर की बात करेंगे। तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? और वह होता है आपका 22 दिसंबर। डी ऑप्शन को सही कर लेना। 22 दिसंबर का साल का सबसे छोटा दिन और सबसे लंबी रात होती है। यह दिन शीत अयनकाल कहलाता है। यह चक्रवासिक और दक्षिणी गोलार्ध के ठीक यह उल्टा होता है। तो दक्षिणी गोलार्ध की बात करेंगे तो दोनों चीज़ें आपके थोड़ा उल्टा होता है, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध में छोटा दिन होगा तो दक्षिणी गोलार्ध में ठीक उल्टा होता है, जो बड़ा दिन होता है। तो ये चीज़ें आपको समझ लेना है। भूकक्ष तल पर भू अक्ष का झुकाव कितना है? तो भू कक्ष तल पर देखा जाए तो भू अक्ष का जो झुकाव हो जाता है वह आपका डी ऑप्शन छियासठ वन पॉइंट टू डिग्री की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है और इस इंटरेस्टेड प्रश्न का आप सभी का फीडबैक क्या करते हैं आइए जानते हैं कि पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या कितनी है। शून्य, एक, दो या आठ है। तो पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या कितनी है? सभी लोग जानते हैं एक होती है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, जो कि मात्र एक आपका चंद्रमा है। इसके बाद आपका जो अगला प्रश्न है, सातवां प्रश्न जो स्क्रीन पर दिया गया है, सभी लोग ध्यानपूर्वक समझिएगा और फीडबैक कीजिएगा। सातवां प्रश्न स्क्रीन पर ऑलरेडी आपके आ चुका है और प्रश्न हमारा पूछा जा रहा है कि 21 जून को दिन का प्रकाश उत्तरी ध्रुव पर दिखाई देता है। जीरो घंटे, 12 घंटे, 18 घंटे या 24 घंटे दिखाई देता है। तो 21 जून को दिन का प्रकाश उत्तरी ध्रुव पर जो है आपके 24 घंटे दिखाई देता है। अब आप ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? बट ये पॉसिबल है। पृथ्वी से सबसे निकट ग्रह कौन सा स्थित है? तो पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह हमारा शुक्र ग्रह कहलाता है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये सारे ग्रह हैं आपके। दूरी की दृष्टि से तृतीय क्रम में कौन सा ग्रह आता है? दूरी की दृष्टि से देखा जाए तो तृतीय क्रम में जो हमारी आती है वह आती है पृथ्वी।
अगला जो प्रश्न है ध्यानपूर्वक समझिएगा और फीडबैक भी कीजिएगा। पृथ्वी अपने परिक्रमण मार्ग पर परिक्रमा करते हुए अपने अक्ष द्वारा कक्षा तल पर कितने डिग्री का कोण बनाती है? तो छियासठ सही वन पॉइंट टू डिग्री की बात करेंगे, जो हम ऑलरेडी झुकाव की ऑलरेडी बात कर चुके हैं पिछले प्रश्न पर। दोस्तों निम्न में से किन तिथियों को सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर सीधी पड़ती है? वर्ष भर 21 मार्च, 23 सितंबर या 21 मार्च और 23 सितंबर दोनों को पड़ती है। तो सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर सीधी आपके 21 मार्च को भी पड़ती है और 23 सितंबर को भी पड़ती है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? ध्रुव तारा, अल्फा सेंचुरी, सूर्य या लुब्धक की बात करेंगे। तो पृथ्वी के सर्वाधिक सबसे जो समीप है वह हमारा कहलाता है सूर्य। इसके बाद जो अगला प्रश्न है ऑलरेडी आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टेड है, इजीली प्रश्न है। यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? न्यूटन, गैलीलियो, पाणिनि या कॉपरनिकस ने? तो कॉपरनिकस ने यह सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। कॉपरनिकस ने, कॉपरनिकस की बात करी। अगला प्रश्न है, जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है। तो जब दिन और रात बराबर होती है तो सूर्य की किरणें जो होती है वह सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। किस पर पड़ती हैं? उत्तरी ध्रुव पर, भूमध्य रेखा पर, दक्षिणी ध्रुव पर या कर्क रेखा पर पड़ती है। तो जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें जो सीधी पड़ती हैं वह भूमध्य रेखा पर पड़ती हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि पृथ्वी एवं अंतरिक्ष के बीच से वायुमंडल को हटा हुआ माना जाए तो आसमान का रंग कैसा होगा? नीला, लाल, सफेद या काला दिखाई देगा? तो यदि पृथ्वी और अंतरिक्ष के बीच से वायुमंडल को हटा दिया जाए तो जो आसमान का रंग होगा वह आपका काला दिखाई देगा। अगला जो प्रश्न है कि पृथ्वी की परिधि कितनी है? पैंतीस हजार किलोमीटर, चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर, पैंतालीस हजार किलोमीटर, सैंतालीस हजार पचास किलोमीटर। दोस्तों पृथ्वी की जो परिधि मानी जाती है वह चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर के आसपास मानी जाती है।
अगला प्रश्न है, किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है? 21 जून, 22 दिसंबर, 23 सितंबर या 21 मार्च की बात करते हैं। तो किसी तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है, वह तिथि हमारी कहलाती है 21 जून। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? 21 मार्च, 21 जून, 23 सितंबर, 22 दिसंबर। तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा जो दिन होता है वह होता है 22 दिसंबर को। अगला प्रश्न है कि ध्रुवों पर दिन की अवधि जो होती है, जी हाँ ध्रुवों की बात करेंगे तो ध्रुवों पर दिन की अवधि कितनी होती है? 3 माह, 6 माह, 9 माह या 12 माह। तो ध्रुवों पर दिन की अवधि जो मानी जाती है वह लगभग आपके 6 माह की बात करेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह का औसत घनत्व सबसे अधिक है? बृहस्पति, मंगल, पृथ्वी और बुध। तो किस ग्रह का औसत घनत्व सबसे अधिक है? तो हम बात करेंगे आपके बुध ग्रह की। अगला जो प्रश्न है कि किसने सबसे पहले पृथ्वी की परिधि को मापा? हिकेटियस, हेरोडोटस, अरस्तु या एरो एरेटोस्थनीज की बात करते हैं। तो सबसे पहले पृथ्वी की परिधि को मापने वाले हैं आपके इरो एरेटोस्थनीज की बात करेंगे। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है? 25 किलोमीटर, 43 किलोमीटर, 80 किलोमीटर या 30 किलोमीटर की बात करेंगे। तो पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास के लगभग आपका कितना किलोमीटर कम है? कम की बात करेंगे तो वह आपके 43 किलोमीटर की बात करेंगे। पृथ्वी का विषुवतीय व्यास लगभग कितना है? 12,700 किलोमीटर, 750, 650 या 12,600 किलोमीटर। तो पृथ्वी का विषुवतीय व्यास अगर देखा जाए तो लगभग आपके 12,750 किलोमीटर की बात करें। अगला जो प्रश्न है कि पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? परिभ्रमण, कक्षा, घूर्णन या इनमें से कोई नहीं। तो पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को ही हम घूर्णन कहते हैं। बहुत ही सिंपल साधारण सा प्रश्न था। अगला जो प्रश्न है, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है पश्चिम से पूर्व, पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर। तो पृथ्वी की अपनी कक्षा में जो गति है वह आपके पश्चिम से पूर्व की ओर है।
अगला प्रश्न है, पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? उत्तर अयन के दौरान, दक्षिण अयनात के दौरान, अपसौर के दौरान या उपसौर के दौरान। ये आप सभी को कमेंट करके बताना है कि पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है। और यह प्रश्न आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में दिया जा रहा है, तो आप सभी लोग बताइए। सिंपल और साधारण सा प्रश्न पूछा जा रहा है कि सौर मंडल के संबंध में सर्वप्रथम जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? गैलीलियो, स्ट्रेबो, कॉपरनिकस या केपलर को? तो सभी लोग जानते हैं कॉपरनिकस को जाता है। यह प्रश्न हम कर चुके हैं, दोबारा रिपीट कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है इसलिए ध्यान दीजिएगा। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर दीर्घावर्तीय पथ में परिभ्रमण करती है और सूर्य उस दीर्घवृत्त की एक नाभि पर स्थित है। उस स्थिति की कल्पना कीजिए जिसमें पृथ्वी सूर्य के चारों ओर वृत्तीय पथ में परिभ्रमण करती है। उस स्थिति में निम्नलिखित में से कौन से एक परिणाम निकलेगा? उससे परिणाम यह निकलेगा, उससे कोई अंतर नहीं पड़ेगा, मौसमों के बीच का अंतर कम हो जाएगा, या पृथ्वी बहुत गर्म हो जाएगी, या पृथ्वी बहुत ठंड हो जाएगी। देखिए दोस्तों, सूर्य पृथ्वी जो है सूर्य के चारों दीर्घवृत्तीय पथ में परिभ्रमण करती है और सूर्य उस दीर्घवृत्त की एक नाभि पर स्थित है। तो उस स्थिति की कल्पना कीजिए जिसमें पृथ्वी सूर्य के चारों ओर वृत्तीय पथ में परिभ्रमण करती है। तो उस स्थिति में जो हमारा परिणाम निकलेगा कि मौसमों के बीच का अंतर कम हो जाएगा। क्या होगा? मौसमों के बीच जो अंतर है वह आपको क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। इसके बाद जो अगला प्रश्न है कि कथन दिया गया है कि ओजोन जैविक जीवन के लिए परम आवश्यक है। कारण क्या है? ओजोन परत पृथ्वी को उच्च ऊर्जा विकिरण से संरक्षित करता है। अब आपके नीचे ऑप्शंस दिए गए कि ए आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या कर रहा है, ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, ए सही है परंतु आर गलत है, ए गलत है परंतु आर सही। चार कंडीशंस है आपके सामने, दो कथन दिए गए। तो ओजोन जैविक जीवन के लिए परम आवश्यक है और ओजोन परत को उच्च ऊर्जा विकिरण से संरक्षित करती है, तो ये भी है बात है, दोनों बातें सही है, यानी ए आर ए और आर दोनों कथन सही है, लेकिन आर जो है एक ही सही व्याख्या करता है कि ओजोन, ओजोन जैविक जीवन के लिए क्यों आवश्यक है। यह व्याख्या कर रहा है कि ओजोन परत जो ओ थ्री है पृथ्वी को जो उच्च ऊर्जा विकिरण को यह संरक्षित करता है। तो हमारा जो पहला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद जो अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी के सबसे निकटतम है? बृहस्पति, मंगल, बुध, शुक्र, सभी लोग बताइए। तो पृथ्वी के सबसे निकटतम कौन सा हो जाता है?
क्या बुध है, क्या मंगल हो जाएगा, शुक्र हो जाएगा। तो क्रम के अनुसार देखा जाए बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण की बात करते हैं तो पृथ्वी के सबसे निकटतम की अगर बात करते हैं कौन सा होगा, सभी लोग कमेंट कीजिए। बहुत इजीली प्रश्न है ये, आपको कमेंट करके बताना है क्योंकि हम ऑलरेडी ये बता चुके हैं। कल की क्लास हमने डिटेल के साथ चर्चा भी किया था। अगला प्रश्न है, सूर्य से धरती तक प्रकाश पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? दो मिनट, चार मिनट, आठ मिनट, सोलह मिनट। तो आठ मिनट कुछ सेकंड लगते हैं, इसलिए आठ मिनट के ऑप्शन सही हो जाएगा। सूर्य से धरती तक प्रकाश पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है, आठ मिनट की बात करें तो हमारा जो सी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह पृथ्वी की अपेक्षा आकार में छोटा है? नेपच्यून, शुक्र, शनि या यूरेनस। तो जो ग्रह आपका पृथ्वी की अपेक्षा जो आकार में छोटा है वह ग्रह हमारा कौन सा कहला जाता है? शुक्र ग्रह। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ ही सातवां प्रश्न है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर स्थित है? पृथ्वी, सूर्य, बृहस्पति, चंद्रमा। सभी कमेंट कीजिए। जी हाँ दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है, सभी लोग बताइएगा। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाता है, चंद्रमा। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, वैज्ञानिक निम्नलिखित में से किस किन परिघटना या परिघटनाओं को ब्रह्मांड के निरंतर विस्तार के साक्ष्य के रूप में उद्घृत करते हैं? अंतरिक्ष में सूक्ष्म तरंगों की उपस्थिति का पता चलना, अंतरिक्ष में रेडशिफ्ट परिघटना का अवलोकन, अंतरिक्ष में क्षुद्र ग्रहों की गति या अंतरिक्ष में सुपरनोवा विस्फोट विस्फोटों का होना। तो वैज्ञानिक निम्नलिखित में से किस या किन परिघटना परिघटनाओं को ब्रह्मांड के निरंतर विस्तार के साक्ष्य के रूप में उद्गत करते हैं? और वह हो जाता है अंतरिक्ष में रेडशिफ्ट परिघटना का अवलोकन। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा कूट वाला दिया गया है कि बी ऑप्शन केवल दो, तो केवल दो हमारा यह उद्गत कर रहा है कि अंतरिक्ष में रेडशिफ्ट परिघटना का अवलोकन। ठीक है, आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो ऑलरेडी आपके स्क्रीन पर है, और अगला प्रश्न हमारा क्या पूछा जा रहा है, सभी प्रत्येक भाई बहन गृहिणी, प्रत्येक टीचर्स बंधु, प्रत्येक शिक्षक बंधु कमेंट कीजिएगा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा हमारा सही दिया गया है। बृहस्पति की तुलना में पृथ्वी ग्रह पर ग्रहण अधिक बार दिखता है, मंगल पर केवल आंशिक सूर्य ग्रहण ही संभावित है। तो केवल एक सही है, दो सही है, एक और दो सही है, ना तो एक सही है ना तो दो सही है। तो बृहस्पति की तुलना में पृथ्वी ग्रह पर ग्रहण अधिक बार दिखता है और मंगल पर केवल आंशिक सूर्य ग्रहण ही संभावित है। तो हमारा एक और दो दोनों सही है, इसलिए हमारा जो सी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा।
इसके बाद अगला प्रश्न है कि उल्का क्या होता है? तीव्र गति से चलता तारा है, बाह्य आंतरिक से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट द्रव्य का अंश है, तारामंडल का भाग है, या पुच्छहीन धूमकेतु की बात करेंगे, धूमकेतु। तो उल्का मेटोर क्या कहलाता है? जो उल्का होता है दोस्तों वह आपका बाह्य आंतरिक से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट द्रव्य का एक अंश होता है। सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यद्यपि समानतः प्लूटो सबसे दूरस्थ ग्रह है, पर उसका परिभ्रमण बहुत, जो परिभ्रमण पथ है बहुत ही दीर्घवृत्ताकार है, जो किसी अन्य ग्रह के पथ को काटता है। परिणामतः उन्नीस सौ उन्यासी से प्रारंभ हुई 20 वर्ष की अवधि में प्लूटो का सबसे दूरस्थ नहीं था। तो कौन सबसे दूरस्थ था? बृहस्पति था, शनि था, यूरेनस था, नेपच्यून था? सभी लोग बताइए। तो वह हो जाएगा नेपच्यून। डी ऑप्शन यहाँ पे सही कर लेना। अगला सुमेलित करना है, सूची दी गई है, सूची में विशेष लक्षण दिया गया है और ग्रह के नाम दूसरे में दिए गए। अब सूची में आपको बताना है, नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं, कूट वाला ऑप्शंस दिया गया है कि कौन सा सही होगा। ठीक है, सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह नेपच्यून, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति, सौरमंडल से सूर्य से दूसरे स्थान पर ग्रह शुक्र और सूर्य से निकटतम ग्रह बुध। तो ये हमारा हो जाएगा ए बी सी डी, यानी नीचे से क्रम ऊपर की ओर जाना है, यानी कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Four three two one, D वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पे कौन सा कथन सही दिया गया है कि सामान्यतः तीन जनवरी को होने वाले रविचीन या सॉरी रवि नीच पर पृथ्वी सूर्य के निकटतम होती है। सामान्यतः चार जुलाई होने पर रवि नीच पर पृथ्वी सूर्य के सबसे अधिकतम दूरी पर होता है। सामान्यतः चार जुलाई को होने वाले सूर्योच्च पर पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होता है। तीन जनवरी तीन जनवरी को होने वाले सूर्योदय पर पृथ्वी सूर्य से निकटतम होता है। नीचे आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे जो देखा जाए, हम देख रहे हैं कि सामान्यतः तीन जनवरी को होने वाले रवि नीच पर पृथ्वी सूर्य के निकटतम होती है और चार जुलाई होने पर सूर्योच्च पर पृथ्वी सूर्य से अधिक दूर होता है। तो उपसौर और अपसौर की घटना जो हमने बनाया था वही चीज़ है आपका, ठीक है। सिंपल साधारण ने पूछ के यहाँ पे ऑप्शन पे पूछ लिया गया, तो पहला और तीसरा हो जाएगा सही, इसी टाइप के पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा जो सी ऑप्शन दिया गया है वह सही हो जाएगा, नो डाउट सभी लोग समझ गए हैं। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की।
अगला प्रश्न है, प्लूटो को बौना ग्रह के रूप में पदावनत कर दिया गया है क्योंकि यह ग्रह होने के निम्नलिखित मापदंडों में या मापदंडों में से एक या अधिक को पूरा नहीं करता है। क्यों नहीं पूरा करता है? नीचे आपके ऑप्शंस दिए गए। क्योंकि किसी ग्रह को अपने परिक्रमा पथ में अन्य पिंडों को अनिवार्यतः हटाना होता है। यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इसका रीजन हमारा तीसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, या जो हमारा जो ये डी दिया गया है वह सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से एक सौर परिवार का सबसे बड़ा उपग्रह है? टाइटन, गैनीमीड, यूरोपा, टिटान। सबसे बड़ा उपग्रह सौर परिवार का पूछा जा रहा है, ब्रह्मांड का पूछा जा रहा है, और वह सभी लोग जानते हैं, बात करेंगे गैनीमीड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक दिए गए ग्रहों का उनके अमाप या व्यास के बढ़ते हुए क्रम में सही अनुक्रम दिया गया है? मंगल, शुक्र, पृथ्वी, बुध, यूरेनस, बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, यूरेनस, बुध, मंगल, शुक्र, यूरेनस, पृथ्वी, शुक्र, बुध, मंगल, पृथ्वी, यूरेनस। तो निम्नलिखित दिए गए ग्रहों का उनके अमाप या व्यास के बढ़ते हुए क्रम में जो सही अनुक्रम आपका दिया गया है, बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, यूरेनस। सेकंड ऑप्शन जो दिया गया है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि क्षुद्र ग्रहों के विचार में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार करना है कि क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन्न आकारों के चट्टानी मलबे हैं। अधिकांश क्षुद्र ग्रह छोटे हैं, किंतु कुछ का व्यास 1000 किलोमीटर तक बड़ा है। क्षुद्र ग्रहों की कक्षा बृहस्पति और शनि की कक्षाओं के मध्य स्थित है। नीचे आपके ऑप्शन दिए गए। तो यहाँ पे हमारा जो सही दिया गया है क्षुद्र ग्रहों के विचार में कि क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन्न आकारों के चट्टानी मलबे हैं और अधिकांशतः क्षुद्र ग्रह छोटे हैं, किंतु कुछ का व्यास 1000 किलोमीटर तक बड़ा है। तो पहला और दूसरा इसमें दिया गया है, देखेंगे हमारा सी ऑप्शन यहाँ पे भी आप लोगों का सही हो जाएगा। नो डाउट सभी लोग समझ रहे हैं, सभी लोग कमेंट करते रहिए, फीडबैक करते रहिए, प्रिपरेशन को बेहतर कीजिए, तैयारी को बेहतर कीजिए। 120 में से 100 प्रश्न आपके एक पक्के कीजिए, क्योंकि सबसे बड़ा चैप्टर आपका सिलेबस ही है, आपके सब्जेक्ट का सिलेबस है। बाकी जो आपके 30 नंबर के हैं वो पेडागॉजी की हमारी डेली सेवन पी एम में क्लास होती है, तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए। बाकी कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन भी एग्जाम टाइम में हम करवा देंगे, और नॉर्मल जो हिंदी इंग्लिश पूछी जाती है वो सभी लोग लगभग कर लेंगे, लेकिन रीजनिंग के क्वेश्चन हम एग्जाम टाइम में अवश्य करवा लेंगे। तो सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? जी हाँ, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत पूछा जा रहा है। इकहत्तर, इकसठ, पचहत्तर, चौवन।
हाइड्रोजन का प्रतिशत लगभग इकहत्तर प्रतिशत के आसपास माना गया है। और निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा है? तो सभी लोग जानते हैं सूर्य एक तारा है, चंद्रमा एक आपके उपग्रह है और शुक्र और पृथ्वी ये हमारे ग्रह है। तो एक तारा हो गया, ये एक उपग्रह हो गया और दो हमारे ये ग्रह हो गए। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सौर पृष्ठ लगभग कितना तापमान होता है? जी हाँ, जो सौर का पृष्ठ है उस पर लगभग कितना तापमान होता है? 800 डिग्री सेल्सियस, 600 डिग्री सेल्सियस, 6000 या 1000 डिग्री सेल्सियस। तो सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? सभी लोग कमेंट कीजिएगा। तो हम बात करेंगे 6000 डिग्री सेल्सियस की बात करते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है? 25 किलोमीटर, 43, 80 या 30 किलोमीटर कम है। तो आप सभी लोग जानते हैं पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से लगभग कितना कम है। तो ये कहला जाता है आपका तिरालीस किलोमीटर के आसपास। बी ऑप्शन यहाँ पे ऑलरेडी सही हो जाएगा। इसके साथ अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का विषुवतीय व्यास लगभग कितना है? बारह हज़ार सात सौ किलोमीटर, बारह हज़ार सात सौ पचास, बारह हज़ार छः सौ पचास, बारह हज़ार छः सौ। कल की क्लास में हम शायद यह प्रश्न कर चुके हैं। पृथ्वी का विषुवतीय व्यास लगभग कितना है? सभी लोग बताइए। तो पृथ्वी का विषुवतीय व्यास लगभग कितना है? कल की क्लास आपने किया होगा तो जरूर अवश्य कमेंट कर दिया होगा, बारह हज़ार सात सौ पचास किलोमीटर। जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी का जो विषुवतीय व्यास है लगभग आपका कितना है? बारह हज़ार सात सौ पचास किलोमीटर है। अगला है, पृथ्वी का उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? परिभ्रमण, कक्षा, घूर्णन या इनमें से कोई नहीं। कुछ प्रश्न इजली होते हैं लेकिन सोचने पर मजबूर कर देते हैं क्योंकि सारे ऑप्शन हमारे पढ़े हुए होते हैं। तो राइट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहा जाता है? घूर्णन कहा जाता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की कि पृथ्वी की अपनी अक्ष में जो गति है वह पश्चिम से पूर्व है, पूर्व से पश्चिम है, उत्तर से दक्षिण है, दक्षिण से उत्तर है। यह भी प्रश्न हम कर चुके हैं। आप जानते हैं आपका कमेंट कितना आता है। अगर आपने पिछली क्लास हमारी देखी होगी तो अवश्य आप लोगों ने अभी तक कमेंट कर दिया होगा कि पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति किस प्रकार होती है, किस दिशा से किस दिशा की ओर होती है, और वह होती है पश्चिम से पूर्व की ओर। अगला है, पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? उत्तर अयनांत, दक्षिण अयनांत, उपसौर या अपसौर।
देखिए, सर्वाधिक दूरी अगर पूछा जा रहा है तो हम बात करेंगे अपसौर की। सर्वाधिक नज़दीक पूछा जाता तो उपसौर बात करेंगे। नज़दीक उपसौर होता है तो तीन जनवरी को होता है, अपसौर चार जुलाई को होता है। ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान देना है। इतना अगला है, ऋतुएं निम्नलिखित के कारण होती हैं। पृथ्वी घूर्णन की गति के कारण, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण के कारण, पृथ्वी का अक्ष से छियासठ सही एक बटे दो डिग्री अक्षांश के कारण, या उपरोक्त बी और सी दोनों के कारण। तो ऋतुएं जो होती हैं, जो मौसम होता है, इसका रीजन, इसका कारण क्या होता है? इसका रीजन है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिभ्रमण करना, परिक्रमण करना। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था। अगला, एक भूस्तर उपग्रह का काल होता है छः घंटे, बारह घंटे, अठारह घंटे या चौबीस घंटे का होता है। एक भू स्तर उपग्रह का जो काल होता है वह कितने घंटों का काल होता है? और वह होता है आपके चौबीस घंटे का काल होता है। अभी लोग जानते हैं काल, जी हाँ, दिन और रात मिला के चौबीस घंटे का हो जाता है। अगला प्रश्न है, एक पिंड का पृथ्वी पर द्रव्यमान छः किलोग्राम है, अगर इसके द्रव्यमान को चंद्रमा पर मापा जाए तो कितना होगा? लगभग एक किलोग्राम, एक किलोग्राम से कम, छः किलोग्राम से कम या छः किलोग्राम। तो एक पिंड का पृथ्वी पर द्रव्यमान अगर छः किलोग्राम है और इसके द्रव्यमान को अगर चंद्रमा पर मापा जाए तो कितना होगा? तो भी आपका छः किलोग्राम ही होगा। अगला प्रश्न है, क्षुद्रग्रही कटिबंध निम्नलिखित में से किसके बीच होता है? मंगल और बृहस्पति, पृथ्वी और मंगल, बृहस्पति और शनि, शनि और यूरेनस की बात करेंगे। तो क्षुद्रग्रही कटिबंध निम्नलिखित में से किसके बीच होता है? तो यह हमारा कहला जाता है मंगल और बृहस्पति ग्रह की बात करेंगे। देखिए, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये चार हमारे आंतरिक ग्रह होते हैं और चार बाह्य ग्रह होते हैं, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। तो आंतरिक और बाह्य ग्रह भी जानना बहुत जरूरी है, जो हम पिछले क्लास में हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं, बात कर चुके हैं, डिटेल के साथ बता भी चुके हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है कि उष्णकटिबंधीय वर्ष नक्षत्र वर्ष से छोटा होता है, सौर दिवस नक्षत्र दिवस से लंबा होता है, कौन सा होगा? केवल एक, दो, एक या दो, ना तो एक ना तो दो है। दोस्तों, इन कथनों पर विचार करके देखा जाए तो उष्णकटिबंधीय वर्ष नक्षत्र वर्ष से छोटा होता है, यह हमारा सही दिया गया है, तो हमारा केवल ए पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपके अकॉर्डिंग क्या है, आप लोग भी कमेंट करके बता सकते हैं। और अगला प्रश्न है जो आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न रहेगा, कि, किस ग्रह के चारों ओर वलय पाए जाते हैं? शनि, बृहस्पति, बुध या पृथ्वी? बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है और देखेंगे कितनी लेवल की आपके पास तैयारी है, प्रिपरेशन की नीड आपके पास कितनी है, कितने दिल जान और जोरदार से आप लोग प्रिपरेशन करते हैं, तैयारी कर रहे हैं। तो ये बहुत ही मौका है, अपॉर्चुनिटी है हम सभी के लिए, आप सभी के लिए प्रिपरेशन के लिए एक साथ मिलकर हम प्रिपरेशन यहाँ पे करते हैं, ठीक है, जिससे एग्जाम को फतेह हो सके, टीटी एग्जाम को क्रैक कर सके। मैं आपके साथ Jaiswal sir मिलता हूँ सेवन पी एम में बाल विकास पेडागॉजी की लाइव क्लास के माध्यम से।